नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Live Bihar में। मैं हूं आपके साथ दिव्या। साउथ एक्ट्रेस Anupama की फोटो पर अभ्यर्थी को शो कॉज नोटिस देगा बिहार बोर्ड, रद्द हो सकती है सीटीईटी रिजल्ट। गुरुवार सुबह से ही यह मामला सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। इस मामले की जानकारी राज्य सरकार को मिलते ही उन्होंने इस पे जांच की कार्रवाई की है। बिहार विश्वविद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित STET की रिजल्ट में अभ्यर्थी ऋषिकेश की जगह साउथ की फिल्मों की सुपरस्टार Anupama परमेश्वरन की तस्वीर जारी होने के मामले में अब बोर्ड की सफाई आई है। इस सफाई से लग रहा है कि इस पूरे प्रकरण की गाज अभ्यर्थी ऋषिकेश पर गिर सकती है। बोर्ड ने उसे ही जिम्मेदार ठहराया है। बिहार बोर्ड ने बयान जारी कर कहा कि अभ्यर्थी ऋषिकेश कुमार ने फॉर्म भरते समय अपने फोटो की जगह दक्षिण भारतीय अभिनेत्री की फोटो अपलोड की। बोर्ड द्वारा त्रुटि सुधार का कई बार मौका भी दिया गया, लेकिन ऋषिकेश ने सुधार नहीं किया। अभ्यर्थी ने जानबूझकर बोर्ड की छवि धूमिल की है। ऐसे में बिहार बोर्ड द्वारा ऋषिकेश कुमार की STET 2019 के अभ्यर्थित्व को रद्द किया जा सकता है। उसे कारण बताओ नोटिस जारी करने की तैयारी है। वहीं ऋषिकेश कुमार के मामा वीरेंद्र कुमार ने बताया कि फॉर्म भरने के समय में सही फोटो लगाया गया था, लेकिन प्रवेश पत्र में गलत फोटो लग गया। इसके लिए बोर्ड ने फोटो सुधार का मौका भी देने का आश्वासन दिया था, लेकिन सुधार नहीं हुआ। छात्र ऋषिकेश कुमार ने बताया कि STET में प्रवेश पत्र में ही यह गलती हुई थी। जब प्रवेश पत्र मिला तो उस पर अभिनेत्री की फोटो लगी थी। इसके बाद मैंने बोर्ड से संपर्क किया। बोर्ड प्रशासन ने फोटो सुधार करने का मौका देने का आश्वासन दिया, लेकिन परीक्षा नज़दीक थी, इससे बोर्ड की अनुमति पर परीक्षा में शामिल हुआ। बोर्ड ने कहा था कि परीक्षा होने के बाद फोटो में सुधार होगा, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। वहीं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने इस मामले पर कहा कि इसमें जो भी दोषी होंगे उन पर कार्रवाई होगी। बिहार बोर्ड अध्यक्ष को उन्होंने जांच का आदेश दिया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि शिक्षा विभाग एक माध्यम है और बिहार बोर्ड का काम परीक्षा लेना है। साथ ही उनका ये भी कहना है कि रिजल्ट को लेकर अभी तक किसी गड़बड़ी की बात सामने नहीं आई है। अब देखना ये है कि प्रशासन परीक्षा में हुई धांधली का क्या नतीजा लेकर सामने आती है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स पाने के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और फेसबुक पर लाइक ज़रूर करें।